बिस्मिल्लाहिर्रह्मान रहीम गुजरते लम्हों में वफाओं का पास रखेंगे मरते हुए भी तेरी ही प्यास रखेंगे तेरे कूचूं पे निछावर कर देनी है अपनी जवानी की राहतें अपनी उमंगों की चाहतें सब जजबूं की साथें तेरा वजूद ही मेरा वजूद है तेरा कयाम ही मेरा कयाम है तु है तो मेरा नाम है मेरी जाद की पहचान है तु मेरा पाकिस्तान है सजरे जीवकार आज हम आजाद हैं दिलशाद है और अपने अपने घरों में आबाद लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा कि कल्मा ए तैबा की जागीर ये पाकिस्तान सुरा ए रह्मान की तफसीर ये पाकिस्तान माओं पिहनों की दुआओं की तासीर ये पाक्स्तान काईद और अगबाल के खौब्धों की तावीर ये पाकास्तान और उ Hospice । मुस्लिमाद की तगदीर ये पाकीस्तान हमें मीरास में कैसे मिला कितने लोगों ने कुर्बानिया दी कितनी माँ उन्हे अपने लखते जिगर खो दिये कितने बच्चे अपनी बाप की शफकत से महरूम हो गए कितनी बहनों की अस्मते लुटी और कितने भाईयों के सर तन से चुदा हुए खुद बखुद तूट कर गिरती नहीं जन्जीर कभी खुद बखुद तूट कर गिरती नहीं जन्जीर कभी बदली जाती है बदलती नहीं तकदीर कभी सद्रे जीवकार एक वक्त था जब पाकिस्तान नाम का कोई खिता दुनिया में मौजूद ना था हिंदुस्तान में बसने वाले मुसल्मान खुद को कमजोर और कम तर्च सहुवर करने लगे थे फिर सरसेद एहमद खान अपने बूडे हातों में चिराख और कलमदान थामते हैं अलामा अकबाल अपने अफकारों इशार और गुफ्तारों किरदार से उमते मुसल्मा की खुदी को बेदार करते हैं और काइद्याजम जैसे मुखल सहनुमा के पीछे मुसल्मान ने हिंद अपने तन मन धन की परवा किये बगेर एक बेर लोस सफर का आगास करते हैं जिसकी मनजल पाकिस्तान थी खुने दिल देके निखारा था ये गुल्शन अफसर्दा बहारा आए ना आए अप फूल खिलेंगे सजरे जीवकार हकीकत पसंदी का मुझाहिरा करते हुए आज हमें ये तसलीम करना पड़ेगा कि हम अपने बज़र्गों की मेहनत और कुर्बानियों को साल के चंद मखसूस दिनों पर याद करते हैं और अफसोस कि ये रुजहान भी गुजरते वक्त के साथ कम से कमतर होता जा रहा है ये हमारी बदनसीबी है कि हम अपने बज़र्गों के अफकार को सही मानू में अमली जामा ना पहना सके नतीजतन कभी मौाशी भवर में फस गए तो कभी देशतगर्दी की लपेट में कभी फिरका बंदी की नजर हुए तो कभी इंतजामी गह यकीनी से दोचार इच्तमाई मसायत पर दूसरों पर बेजा तनकीर को हमने अपना शार बना लिया मगर अपने हिस्से की शमा चलाना भूल गए हाथ पे हाथ धरे बैठे रहने से तकदीरे कब बदला करती हैं फजाए बद्र पैदा कर फरिष्टे तेरी नुस्रत को उतर सकते हैं गर्दूं से कतार अंदर कतार अब भी आज जरूरत इस अम्र की है कि हम अपनी इन्फरादी और इस्तमाई जिम्मेदारियों को पहचाने और इस मुल्की तरक्की में बढ़ चड़ कर हिसा लें क्यूंकि इस पाक वतन की किस्मत में लिखा है चमकना चमकेगा तुम लाग सवेरे कतल करो ये चान फलक पे दमकेग या शहीदों के लहू से सींचे हुए इस शजर की आबियारी हम पे फर्ज है हम अपने असलाफ की कुर्बानियों के मकरूज हैं हमें इकबाल के अफकार का अमीब बनना पड़ेगा हमें सरसायद की सोच को परवान चड़ाना होगा ला इलाहा इल्ला के नजरिये पर काइम किये गए इस वतने अजीज की हिफाज़त ऐसे करना होगी जैसे इसका हक है फिर नुस्रतِ खुदावंदी हम से दूर नहीं अब तूट गिरेंगी जंजीरे जिन्दानों की खैर नहीं जो दरिया जूमके उठे हैं तिनकों उससे न टाले जाएंगे कटते भी चलो भड़ते भी चलो बाजू भी बहुत है सर भी बहुत चलते भी चलो कि अब तेरे मन्जिल की पे डाले चाहेंगे शुक्रिया बहुत शुक्रिया फामिया तमाम डिबेटर से गुजारिश है कि अपनी तक्रीर को पांच मिनिट तक मेहदूत कीजे पांच मिनिट से उपर अगर तक्रीर गई तो नेगेटिव मार्किंग स्टार्ट हो जाएगी अभी मैं अपने नेक्स डिबेटर को बलाती हूँ प्लीज कम अप ऑन दे स्टेज मुहमद हसान अले आउज बिल्लाहि मिन श्चेटवान रुजीम बिस्म लाहिर रुख्मान रुख्मान रुख्म सख्तियां जेल कर जान पर खेल कर दीन और दुनिया की दोलत मिली है हमें हम है असलाफ की अजमतों के अमी एक मुकदस अमानत मिली है हमें ऐ शहीदों की रुखो ऐ शहीदों की रुखो दौा दो हमें और तुम को खिराजे वफा देंगे हम खिता पाक किया बुरू के लिए आखरी कत्रा खूब बहा देंगे हम इस मुकदस अमानत का कोई नहीं हमसे बहतर अमी ये दिखा देंगे हम ये वतन ये जन्नत नुमा टुकड़ा जिसकी आजाद फिजाओं में हम सांस ले रहे हैं इतनी आसानी से नहीं मिला था इस वतन की असास में इसकी बुन्याद में लातादाश शहीदों का लहू अंगिनत इसमतों की कुर्बानियां बेहसाब मुस्लिम बेटियों की कुउओं और नहरों में तेरती लाशे नेजों की अन्यों पर परोए मासूम अजसाम और तकरीबन तीस लाख चानों का नजराना शामिल हुआ तब जाकर तब जाकर ये वतन हासिल हुआ और हम तरक्की की राह पर गामजन हुए सर बुलंद पाकिस्तान की दो मिसाले देता हूँ मुजद सामई कौमों की तारीफ में कुछ लमहात एतने मुत्वर बन जाते हैं जो न कौमों के वकार उनकी जज़त और तोकीर और फखर की अलामत होने के साथ-साथ उनकी सलामती और इस तहकाम को दवाम बखशने का सबब बन जाते हैं बला पाकिस्तानी कौम उस लम्हे को कैसे बूल सकती है कैसे फ्रामोश कर सकती है कि जब इस कौम के जरखेज दिमाग बेटों ने इस पाक सरजमी को आटमी ताकत बनाया और इसकी तरफ उठी हुई हर मैली यांग को अठाइस मैं के दिन चागी के पहाडों से ललकार कर वाज में रहें दूसरी मिसाल कि जैसा कि हम सब जानते हैं साइंसी तहकीक के मताबिक बीसवी सदी अगर एटम की सदी है तो 21 सदी मौसलाती सेयारों की सदी है 1960 के अश्रे में मुकाबले की जो फिजा अमरीका और सोवेट जूनियन के दरमयान नज़राती थी उसकी जलकियां आज चीन और बाहरत की मोहिमात में देखी जाती है लेकिन आज ये बात हमारे लिए काबले फखर है कि पाकिस्तान भी इस दोड में शामिल हो चुका है 21 नुवंबर 2013 को पाकिस्तान का इंस्टिट्यूट अफ स्पेस टेकनॉलजी अपना पहला क्यूब सेट आई क्यूब वन के नाम से खला में पहुंचाने का इजास हासल कर चुका है और नादीदा कुवतों के लिए ये वाज़े पेगाम पहुंचा दिया गया कि नहीं रोक सकेंगे शाहिनों को ये मंदिर के पुजारी अब जो उड़े है तो आसमा चुकर रहेंगे सोचना ये है जनाबे वाला कि आज पैंसर से सतर साल का अरसा गुजर चुका हम उन मंदिलों को जल्द क्यों न पा सके इन मंदिलों में हमारे निशाने मंदिल थे कैसे गुम होगे क्योंकि ये वतन ला इलाह इल्ला पर बना था और शेतान कुवते इसलाम की अजमत के इस निशान को बरदाश्ट ना कर सकी उन्होंने अपने गुर्गों और एजेंटों के जरिये कर्दों का खुगर बनाकर इस कौम को बिकारी बना दिया और ये सर बुलंद पाकिस्तान पस्ती की तरफ गिरना शुरू हो गया आज हालात आपके सामने हैं कि यहां मुल्क को बेचने वाले भी सोने में तोले जाते हैं दर्वाजे उनकी पलकों की जुमबश पर कोले जाते हैं हम पूछते हैं उन जर्वालों से क्या हम मुफलिस इंसान नहीं जो खाब था लाकों आखों का ये वो तो पाकिस्तान नही जो खाब था लातों आँखों का ये वो तो पाकिस्तान है मुज़स सामई आज फिर मुकाबला दर्पेश है मेरी कौम को मेरे मुल्क को उन बैक्टेरिया से उन वाइरिसे से जो हमारी ही शकल में हम पर अमलावर है जिनों ने इस मुल्क और इस कौम के ये बत्तरी नलाद कर दी है कि कौम अपनी बगा की तलाश में लिर्ज रही है आंधिया चल रही है समधरी तूफान आ रहे है जलजले आ रहे है इस पाक सरजमी पर मौत रक्स कर रही है सिर्फ इन जरासीमों की वज़ा से हमें खुद को आई पोटेंसी आईटी बार्टिक बनाकर इन वतन द्शमत जरासीमों के खिलाफ उस तरह जंग लड़नी है जिस तरह अजादी के हसूल की खातिर साला साल तक लड़ी थी मैं जवाब देता हूँ अपने जखमी वतन की पुकारता मैं जवाब देता हूँ अपने काईद को अपने एकबाल को शहिदाने वतन को के एए वतन एवतन आगए हम विदा हो तेरे नाम पर तेरे पेगाम पर एए वतन एवतन तेरे गदार घैरत से मूँ मौड़कर आज फिर अईरो गैरो से सर जोड़कर तेरी विज़त का बाओ लगाने चले तर्यास्मत का सथा चुकाने चले दम में दम है तो यह करने देंगे नाम, चाहलूल की कोई चलने देंगे देंगे नाम तुझको बिकने न देंगे किसी दाम पर जाने लुटा देंगे तेरे नाम पर सर कटा देंगे तेरे पैगाम पर ऐवतन ऐवतन शुक्रिया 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 The next debater is Miss Nida Seher Please come up on the stage You have only five minutes ma'am So please Be mindful of the time सामीने कराम मैंने अपनी पहचान को तलाश किया मैंने अपनी पहचान को तलाश किया मुलके शाम में और उसके चमने स्तानों में वादिये उंदलस में और उसके रिखजारों में मैंने अपनी पहचान को तलाश किया मुल्क मिस्र में और उसके हुसन बाजारों में कजाफस की बुलंद चोटियों पर अर्बो अजम की वुस्सतों में लेकिन मुझे अपनी पहचान का एक भी सिरा ना मिला फिर मैंने तारीख की किताब पर पड़ी धूल को जटक कर देखा मैंने मनजर को पलट कर देखा तारीख मुझे क्या दिखाती है एक तरफ बरतानवी तागूत है दूसरी तरफ हिंदुस्तानी सामराज इन दो फ्रियोंतों के दर्मियान मेरा अजीम काईद मुहम्मद अली जना मुस्कुरा रहा है मेरे काईद के पेशानी पे फताह की बशारत है यह बशारत मुसल्मानाने हिंद को पाकिस्तान की सूरत एक पहचान मिल जाने की है बगेर इसके कहाँ मुम्किन थी शनाखत मेरी मेरा वतन मेरे शजराए नस्प की तरह है हादरीन इतरामी पहचान के सफर से मुझे मालूम हुआ मेरी पहचान खिलीद से नहीं फारस से नहीं अमरीका से रहीं अफरीका से नहीं बलके मेरी पहचान मेजर अजीज भटी से है, राशिद मिनहास से है, इंसानियत के खिद्मत करने वाले अब्दुसतार एदी से है, टिप की दुनिया में नई जहत लाने वाले हकीम महमद सईद से है, कराची के फुटपातों पर शहीद हो जाने वाले मुफ्ती शामजई और अलामा हसन तुराओी से है, कमसीतरीन मायक्रोसॉप्ट एक्सपर्ट अरफा करीम और शाफिय ठभानी से है, और मेरी पहचान इस थर्टी पर कुर्बान हो जाने वाले एक एक जवान से है, पहचान के सफर में एक ही सदा सुनने को मिलती है, मिलते इसलामिया की शान हो, महम अमद बिन कास्म की पहचान हूँ, काइद के खौबों का मसकन, एक्बाल का वजदान हूँ, हाँ, मैं पाकिस्तान हूँ, मैं पाकिस्तान हूँ, कुंतफ़ीन कराम पाकिस्तान महद एक मुल्क का नाम नहीं बलके एक नजरिये की सरबुलंदी का पेगाम है आजादी का निशान है वो आजादी जममोलों को शहबाजों से लड़ा दे दी है गदाओं को शिक्वाए जमो परवेज अता करती है और फिर भी आजका नुजवान ये सवाल करता है कि इस मुल्क ने मुझे दिया ही क्या है इस मुल्क में रखा ही क्या है तो मैं इस जवान को कहना चाहूंगी कि दुनिया में हमारी पहचान ये ही पाकिस्तान है कैसा पाकिस्तान ये प्यारा प्यारा पाकिस्तान गुन गुनाती आप शारों का पाकिस्तान फलक शगाफ चोटियों का पाकिस्तान जन्नत नजीर वादियों का पाकिस्तान मेरी आबरू पाकिस्तान मेरी जुस्तजू पाकिस्तान मेरी जिन्दगी पाकिस्तान मेरी बंदगी हर लम्हा हर लह्जा हर आन पाकिस्तान मेरी शान पाकिस्तान जमीनों जमा मेरा है कोनों मका मेरा इससे उल्फते गल्बी यह है पाकिस्ताने रा जो होंगे दुश्मना इसके वो होंगे दुश्मना मेरे जो ये होगा तो हम होंगे जो ये ना होगा तो क्या होगा हमारा सामीरे कराम आज हमें ये एहद करना है कि जहां हमारी बहादर अफवाद सरहदों की पासबान है तो हम नजरियाती महाथ पर अपनी अफवाज का साथ देंगे क्योंकि हम गायत के सिपाही अकबाल के शाहीन हैं हमें ये वादा करना होगा कि हम पाकिस्तान की तरकी के लिए हर मुम्किन कोशिश करेंगे और किसी किसम की कुर्बानी देने से दरेख नहीं करेंगे मिल्लत के मुकदर का सितारा घर खुद नहीं बनता मामार बनाता है घड़ी खुद नहीं बनती घड़ी साथ बनाता है ये मुल्क खुद से तरकी की मनाजल तैने ही करेगा ये हम नोजवान नसल हैं जो इसके लिए मेहनत करेंगे और आखर में इस दुआ के साथ इजाज़त चाहूंगी खुदा करे के मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फस्ले गुल जिसे अंदेशा जवाल नहो यहां जो पूल खिले यहां जो पूल खिले वो खिला रहे सद्यों यहां से खजां को भी गुजरने की मजाल नहो पाकिस्तान जिन्दाबाद शुक्रिया थैंक यू डिबेटर्स को दुबारा याद दिलाया जाता है कि अगर आप टाइम एक्सीट करेंगे तो नेगिटिव मार्किंग होगी कि निदा आप थोड़ा सा टाइम एक्सीट कर गई है अगले डिबेटर्स रिक्वेस्ट में करूंगी कि प्लीज विदिन फाइव मिनिट्स करें और दे नेक्स डिबेटर इस मिस्टर असफंद्यार खान बिस्टिलाहिर रख्मान रहीम मैं पाकिस्तान का एक आज़ाद पर्द हूं सद्रियाली वकार लेकिन मेरा शिक्वा पाकिस्तान से नहीं बलकि अपनी इस मायूस कौम से है तारीख गवा है कि जौके खराश को खो देने के बाइस हम घुलामी के नवे साल काट चुके है लेकिन आज भी अपने घरों के पुर्सकून कोनों में आसानिया तलाश कर रही है क्या हम भूल गए रंगून की जेल की दीवार से सरमारते उस हुक्मरान को जिसकी रियाया शेर सुनने और शराबें पीने में मस थी क्या हम भूल गए हस्पानिया के जवाल की उड़ती हुई खाक को कि जिसमें आठ सो साला हकूमत का एक बाल खोकर रह गया अरे हम तो सत्तर साल कबल महाजरीन की बेघरी का वो सानिहा भूल गए कि जिस पे रोना बहुत चोटी बात है सद्रेयली वकर क्या हम भूल गए सोला दिसंबर की याद में रोशन किये गए उन तमाम दियों को जिनकी कामती हुई लबों से ये सदा आती है कि ऐ फालिच जदा कौम क्या तुम को अपनी चोदा सो साला तारीख का पास है के नही अफसोस सदफसोस कि हम अपनी ही मायूसिया मिटाने निकले तो दो चार नारों में हमारा गला बैट गया और पांच साथ कदम चलने के बाद हमारे पैर में बेहिसी के चाले पड़ गए तो मीनार कहिं कीजिए उस टीपू सुल्तान की याद में जो अपनी ही कौमियत का पास रखने की खातिर वफादारियों की सूली पर जूल गया कफन दीजिए तारीख की उन तमाम किताबों को जिन में यूसफ बिन ताश्प्राइन की अजमत की अकीदे लिखे गए और फातिया पढ़िए इस सुमन बुक्मन और अम्यन कौम पर कि जिसे एक सही सलामत मुल्क मिला और वो इसमें नफर दुगाने लगे कि यहां तो जमीरों के चरागों की जियाएं बेच देते हैं ये कैसे लोग हैं जालिम जपाएं बेच देते हैं हवस की इंतहा का ये आलम कि अभी जाफरो सादिक मुनासिब दाम लग जाए तो इमान बेच देते हैं मुनासिब दाम लग जाए तो इमान बेच देते हैं सद्रेयली वकार हमने माना कि हमें हमेशा से शिक्वा जुल्मते शब रहा है लेकिन शमा हर रंग में जलती है सहर होने तक कि जब खवारिज दरिंदा सिर्फ मेरे वजीरिस्तान सवात और बाजोड को यजीद बर यजीद बन कर मैदाने करबल में ढलने की कोशिश कर रहे थे तो सद्रेयली वकार मैंने खाकी वर्दी इस तन पे उड़े इस पाक बतन का अल अपने सीने से लगाए और इस बतन का एहद अपने कांदों पे उठाए मैं तो हुसैनी था कि जिसके बेटे की आखों में आस्वों के तमाशे थे लेकिन खुदा चानाब मैं फिर भी दुश्मन की आखों से आखें मिला रहा था कि फलक पकार उड़ी सुन तू किसी की ना सुन एक ही दुन को बुन और चुन चुन कर मगरूर सर काट दे लरस्ता हुआ सरों से गुजर वार सीने पे कर और जिगर चाक दे नोग से रोक ले वक्त की गर्दिशे दश्ते शामों वजूदे सहर काट दे अरे आज जिबराईल भी पर बिचाए अगर तू रियायत कर उसके पर काट दे तू रियायत ना कर उसके पर काट दे आप सब की समातों का बहुत बहुत शुक्तिये शमा हर रंग में जलती है सहर होने तक ये थे अस्वन्द एंड थैंक्यू सो मच अस्वन्द के आपने वक्त की पाबंदी रखी अब हमारी नेक्स डेपेटर आ रही है मिस्टर तैमूर रियासा प्लीज आए अलिवकार बात पाकिस्तान की हो और कश्मीर की ना हो ऐसा मुम्किन नहीं सद्रे अलिवकार कि सोचने की बात है क्या लोग सिर्फ लंडन और न्यॉयॉक में बसते हैं सोचने की बात है कि सिर्फ लंडन और न्यॉयॉक में बसने वाले लोग ही मासूम और बेगुना है कि सिर्फ किसी गोरे टॉम डिक की लाशी इंसानियत की तोहीन है। कि सिर्फ टिंक पिंक या मुझ पर की गई कारवाई ही देशतगर्दी है। कि सिर्फ मगर्बी और बरतानवी माय ही माय है। कि सिर्फ सुर्ख और गोरे बच्चे ही बच्चे है। कि सिर्फ अंग्रेजी बोलने वाले ही इंसान है सद्रिया लिवकार सोचने की बात है क्या मुसल्मान इंसान नहीं क्या कश्मीर बेबसने वाले लोग बेगुना बेकसूर नहीं क्या बुरहान वाली की लाश इंसानियत की तोहीन नहीं कि कश्मीरी बच्चे बच्चे नहीं, कि कश्मीरी बेहनों की चीखे चीखे नहीं, कि कश्मीरी मा की जिसके पेट को चाक करके उसके नामालूत बच्चे को दोनों टांगों से पकड़ कर चीर देना दरंदेगी नहीं, कि कश्मीरी नौजवान नहत्ता नौजवान जिस पर पहले गन से पायर करकर उसको अंधा कर देना दरिंदी की नहीं सोशनी की बात है सद्रे आली बकार लेकिन अब सोशनी की जरूरत नहीं मैं आज इस एवान में उस मजलूम कश्मीरी के सदा बनकर अर्शो फर्श पर गूजना चाहता हूं के तू परिंदे मार दे चाहें सरवो सुनोबर मार दे तेरी मर्जी तू जिसको दहशतगर्द कहके मार दे और वो एक के जिसको ढूनेने के लिए भेज दी इतनी सिपा ये नहो के वो तुझको तेरे घर के अंदर मार दे और तेरा उसके चाहने वालों से पाला पड़ गया जो परिंदे भेज कर लश कर के लश कर मार दे जो परिंदे भेज कर लश कर के लश कर मार दे आलिवकार हमें एक पुरमन कौम हैं हम चाहते हैं कि मसला कश्मीर मुजाकरात से हल हो ना कि जंग से जंग तो खुदी एक मसला है जंग क्या किसी मसले का हल देगी लेकिं सद्रिया लीवकार मुझाकरात होते रहे लेकिन मसला कश्मी राज भी जूकातू है मैं जानता हूँ कि हमारा पाकिसान अभी सोया है लेकिन मरा तो नहीं मद्दम है लेकिन अभी बुझा तो नहीं ये तो वो हैं जो सीचते हैं किष्टे सहर अपने लहू से मांगे हुए सूरे से सवेरा नहीं करते अगर अब मुझाकरात नहुए तो इंसाफ होगा इंसाफ होगा उस बहन के लिए जिसकी इजद को तार तार कर दिया गया इंसाफ होगा उस मां के लिए जो आज भी अपने बेटे के इंतजार में बूटकंदों पर अपने जवान सहरों को कब्रिस्तान तक पहँचाया अरे हम अम चाहते हैं हम अम चाहते हैं मगर जल्म के खिलाफ अगर जंग लासमी है तो फिर जंग ही सही में नूर जहां के सिपाईों से, इलामा एकबाल के शहीनों से और इस पाक सर्जमीन पर जानिसार करने वाले जानिसारों से कह दूँगा के दुखतरे बर के रंजो महन बन के दन हर बदन में अजल की अगन कोल दे लशकरों का जिगर चीर मसी में आ जलजलों की तरह गन में गनन गोल दे दुश्मन की लहू की हर एक मौज में अपने माते की हर एक शिकन खोल दे आसमा पर उड़ा उनकी गरदनों को इनके कफन खोल दे चीन ले चीन ले दुश्मनों की बीनाया रोज रोशन पे नाजल से आरात कर तेरा दुश्मन जहन्न का इंदन बने इन पे चिंगारियों की वो बरसात कर सुन और चुन चुन के मगरूर सर काट दे संसनाता हुआ सब सरों से गुजर वार सीने में कर और जिगर काट दे वार सीने में कर और जिगर काट दे आलिवकार कश्मीर हमारा है जैसे ये सारा पाकितान हमारा है आपकी समातों का बहुत शुत्रिया तेरा दुश्मन जहन्नम का इंधन बने ये जजबात से भर पूर तक्रीर करने वाले थे हमारे तैमुरिया साथ अब आखरी मुकरर आज के दिन के बुलाती हूँ मैं सेयद कमाल हैदर साथ प्लीज आएए सेयद कमाल हैदर साथ, प्लीज एर्रीवन गिविम अ बिग हैंड 21 साला सेकंड लेटिनेंट अब्दुल मुईत का हसीन चहरा ताजा गुलाबों के पहलू में मुस्कुराते हुए ये कह रहा था नहीं है बंदा हुर के लिए जहां में फिराग गिल्गित का 21 साला बिशारत का शहादत के बाद खिला हुआ रोशन चहरा ये गवाही दे रहा था हम हैं बंदा आजाद के चिराग 16 नवंबर सन 2014 फात्मा के बाबा मेजर इसहाद का रुख रोशन उस बंदा आजाद की रोशन तफसीर था जो नारा हक बलंद कर रहा था के जमी की मांग में जिनको लहूब भरना नहीं आता उन्हें जीने का क्या हक है जीने मरना नहीं आता फिर उन्हें के नक्षे कदम पर चलते हुए कश्मीर का बुरहान मुझफरवानी अपनी लहूरंग कबा लिए इस धजसे मक्तल की जानिब रवाना होता है कि उसकी शहादत मौट को शिकस्त दे कर ये ऐलान करती है कि खूने खाक नशीना था रिसके खाक हुआ फिर सिपाही मकबूल हुसेन जिन्दान की दिवारों पर अपनी जुबान कटवा कर अपने लहू से पाकिस्तान जिन्दाबाद पाकिस्तान जिन्दाबाद का नारा लिख कर दुश्मन के मुपर ये तमाचा रसीद करता है के जमी की मांग में जिनको लहू बरना नहीं आता उन्हें जीने का क्या हक है जिनें मरना नहीं आता के कातिल मेरा निशा मिटाने पे है बसिद मैं भी सिना की नोक पे सर छोड़ जाऊंगा मैं अपने डूबने की अलामत के तोर पर दरिया में एक आज भवर छोड़ जाऊंगा लशकर करेंगे मेरी दिलेरी पे तब सरे मरकर भी जिन्दगी की खबर छोड़ जाऊंगा मरकर भी जिन्दगी की खबर छोड़ जाऊंगा पाकिस्तान एक लफज नहीं एक कैफियत का नाम है सद्रे जीवकार अरे ऐसी हस्तियों के जहूर के लिए जिन्दगीयां काबा और अबादत गाहों का तवाफ करती है तो तब जाकर ऐसे बतले जलील और मर्दे जमील पैदा होते हैं जो फना फिल्ला की तहमें बका का राज मुजमर करकर ये ऐलान कर जाते है के सर अगर सर है तो नेजों से शिकायत कैसी अरे जब तक जमीन की कोक से पैदा होने वाले नौजवान इस मट्टी के लिए शहीद होते रहेंगे जब तक और्तों पर आवाजे कसने वाले आईशा मलिक को जस्टिस सुप्रीम कोड देखते रहेंगे इस कौम का इकबाल कभी नहीं को सकता सदरे आली वकार हम वो नौजवान हैं जो खुद परस्तों और शम्मस्तों को ये नवीद सुनाते हैं के आखरी बार अंधेरे के पुजारी सुन ले मैं सहर हूँ उजाला हूँ हकीकत हूँ मैं मैं महबत का तो देता हूँ महबत से जवाब लेकि नादा के लिए कहरो कैमत हूँ मैं अम्न में मोज़ा है नकट मेरा किर्दार सही जंग के दोर में गैरत हूँ हमिज़त हूँ मैं मेरा perception मुझे ललकार के जाएगा कहा खाक का तैश हूँ अफलाग की दहशत हूँ मैं हााक का अतैश हूँ अफ लाक की देष्चेत हूमें बहुत जिए बहुत जिए Now, the debaters will be informed about the results. Meanwhile, as the results are being announced, I would like to request the audience to follow PIX ISB. You have to tag PIX ISB and whenever you make a tweet, you have to put the hashtag NYC2022. On Facebook, you can follow our page and you can see live updates and pictures. So, if anyone is interested that they can spot you in the audience, please follow our Facebook page and our Twitter. Or please tweet with NYC2022 handle. And again, the announcement of the blood drive. Many young people are watching me, but they are giving the benefits of the blood, I don't know. Please give the benefits of the blood. There are many of these people who are giving you the benefits of the blood. के अतियात की अशद जरूरत है. Alright, there is one debater, जो शायद थोड़ा सा लेट हो गए. Mr. Usman Ali, आप प्लीज स्टेज पर आएए, और हमें अपना आइडियास और परस्पेक्टिव से इनलाइटन कीजे. Mr. Usman Ali, please give him a big hand. Thank you. Thank you. तु शाहीन है, पर्वाज है काम तेरा, तु शाहीन है, पर्वाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमा और भी हैं. सद्रियाली बगर, हुजूर सल्लाह अलेह वालेह वसल्म के अवकात जिन्दगी सुबह से शाम और शाम से सुबह तक अदाएफ फर्ज की, वो रोशन और ताबिंदातर मिसाले हैं के जिनकी रोशनी में कुरूने उला के मुसल्मानों ने दुनिया पर वो शानदार फते हासल की, जिसकी मिसाल मश्रिकों मगर्ब ने आज तक पेश नहीं की. तुझे उस कौम ने पाला है आगोश महब्बत में, कुचल डाला था जिसने कदमों में ताजे सरेदारा। सद्रिया आली वगार, जिस कौम के अफराद इल्मी लिहास से अफजल हों, सरगर्मे अमल हों, इخलाकी लिहास से बलंदो बाम हों, जहनी लिहास से बलंद मरतबा हों, जोशे किर्दार से उनके सीने मामूर हों, और मेहनतों मुशकत उनका ओड़ना बिछाउना हों, तो व यही वो खूबियां हैं, जो किसी कौम को पस्ती से उठाकर अरुजो एकबाल के तख़ पर जल्वा गर कर देती हैं, यही वो मुहासन हैं, जिनके पर लगाकर इनसान फिजाए नीलगून की पहनाईयों में महवे परवाज हो जाता है, और एक काम्याबी के बाद, दूसरी आप अपनी हालत के बदलने का, सद्रिया आली वकार, अगर तारीख पर नजर दोनाएं, तो जल्मतों के दोर में कोई ना कोई ऐसी किरन जरूर दिखाई देगी, जिसने सुबह रोशन को तलू कर दिया, यह वो मिल्लत है, जिसने तारिक बिन जियाद, मुहम्मद बिन कास और टीपू सल्तान जैसे बहादूर इंसान पैदा किये, यह जिसके खेतों की मटी में लाले यमन पिनहा है, जहां सरवर, राशिद, अजीज भटी और लालक जान जैसे सबूत, जान कुर्बान करते नजर आते हैं, रोशनी बनकर अंधेरों में उतर जाते हैं, हम वही लो जही तरभीयत के सरचश्मों से, आज भी काईदियाजम और अलामा अकबाल जनम ले सकते हैं, अगर हम इसी जजबे पर अमल पैरा रहें, तो रोबो दबदबा हमारी दुलहन, इस्जत औ बुलंदी हमारा हिस्सा, हैबत हमारी अदा, शहादत हमारी तमना, और फत्ह हमारा मुकदर होगी, क्योंके अगर जमा हो, मेरी कौम के जसूरों गयूर, अगर जमा हो, मेरी कौम के जसूरों गयूर, कलंदरी मेरी कुछ कम सिकंदरी से नहीं, सद्राली वार एक वक्त था कि एक सत्रा साला नुजवान मुहम्मद बिन कासिम सिंध में दाखिल होता है और देखते ही देखते राजा दाहर जैसे मजबूत हुक्मरान को शिकस्त फाश देता है मुसल्मान का शेवा ये नहीं कि वा मौत से डरे वो तो सिर्फ अला से डरता है उसके लिए इस दुनिया की जिन्दगी या मौत कोई मानी नहीं रखती तर्जे कोहन पर उड़ना और आईने नौ से डरना तर्जे कोहन पर उड़ना और आईने नौ से डरना मन्जिल यही कठिन है कौमों की जिन्दगी में बहुत